प्रिय विद्यार्थियों, Education Planet चैनल नोहर पर आपका स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम पढ़ेंगे कक्षा 7 सामाजिक विज्ञान की पुस्तक, उसका राजनीति विज्ञान का जो पार्ट है उसका चैप्टर नंबर 4, लड़के और लड़कियों के रूप में बड़ा होना। तो इस चैप्टर के पाठ्य पुस्तक के प्रश्नोत्तर इस वीडियो में हम कर रहे हैं। प्रारंभ करते हैं। पहला प्रश्न है, साथ में दिए गए कुछ कथनों पर विचार कीजिए और बताइए कि वे सत्य है या असत्य। अपने उत्तर के समर्थन में एक उदाहरण भी दीजिए। अब देखिए, पहला क्या है वाक्य या कथन, सभी समुदाय और समाजों में लड़कों और लड़कियों की भूमिकाओं के बारे में एक जैसे विचार नहीं पाए जाते। तो इसका उत्तर होगा, यह कथन सही है, क्योंकि जिन समुदाय या समाजों में पढ़े लिखे लोगों की संख्या कम है या जो समाज रूढ़िवादी परंपरा से जकड़ा हुआ है, उन समाजों में लड़कों और लड़कियों की भूमिकाओं के बारे में एक जैसे विचार नहीं पाए जाते। अब लेते हैं प्रश्न नंबर 2। प्रश्न नंबर 1 का ही पार्ट है ये, ख भाग है। अब इसका कथन है, हमारा समाज बढ़ते हुए लड़कों और लड़कियों में कोई भेद नहीं करता। अब इसका उत्तर होगा, यह कथन असत्य है। हमारा समाज लड़कियों के साथ उचित व्यवहार नहीं करता। यह बड़े होने पर लड़कों और लड़कियों में स्पष्ट अंतर करता है। ज़्यादातर माता-पिता लड़कों को पसंद करते हैं, लेकिन बेटी या बेटियों के लिए इन सुविधाओं को उपलब्ध कराने से इनकार करते हैं। ये बिल्कुल सत्य है। और इसका ग भाग है, वे महिलाएं जो घर पर रहती है कोई काम नहीं करती। अब यह कथन भी बिल्कुल असत्य है, क्योंकि जो महिलाएं घर पर रहती है वे घरेलू कामों को करती है, जैसे खाना बनाना, घर की सफाई करना, बच्चों व बुजुर्गों की देखभाल करना, ये उनके प्रमुख काम है। और पहले प्रश्न का ही घ भाग है, महिलाओं के काम पुरुषों के काम की तुलना में कम मूल्यवान समझे जाते हैं। यह कथन भी सत्य है, क्योंकि महिलाएं जो घर में काम करती है उनको महत्वपूर्ण नहीं समझा जाता। मान लिया जाता है कि वे तो स्त्रियों के स्वाभाविक कार्य है, इसलिए पैसा देने की कोई ज़रूरत ही नहीं है। समाज में इन कार्यों को अधिक महत्व नहीं दिया जाता। प्रश्न नंबर 2, घर का काम अदृश्य होता है और इसका कोई मूल्य नहीं चुकाया जाता। घर के काम शारीरिक शारीरिक रूप से थकाने वाले होते हैं। घर के कामों में बहुत समय खप जाता है। अपने शब्दों में लिखिए कि अदृश्य होने और शारीरिक शारीरिक रूप से थकाने और समय खप जाने जैसे वाक्यांशों से आप क्या समझते हैं। अपने घर की महिलाओं के काम के आधार पर हर बात को एक उदाहरण से समझाइए। चलो एक एक बात लेते हैं हम इसमें। पहली बात है काम का अदृश्य होना। कई काम दिखाई नहीं देते। जो महिलाएं आमतौर पर घर के अंदर काम करती है उन्हें उचित मान्यता नहीं दी जाती, जैसे खाना बनाना, बच्चों की देखभाल करना, बुजुर्गों की देखभाल करना इत्यादि। दूसरा है शारीरिक रूप से थकाने वाले। तो घरेलू कार्यों जैसे घर की सफाई करना, कपड़े धोना, खाना बनाना आदि कार्यों में अत्यधिक श्रम की आवश्यकता होती है, इसलिए यह काम शरीर को थकाने वाले होते हैं। अगला बिंदु है बहुत समय खप जाना। तो घर के कामों में बहुत समय लग जाता है, इसलिए जिसके कारण महिलाओं को समय नहीं मिल पाता, जैसे बच्चों और बुजुर्गों की देखभाल करने में लगने वाला समय। प्रश्न तीन है, ऐसे विशेष खिलौनों की सूची बनाइए जिनसे लड़के खेलते हैं और ऐसे विशेष खिलौनों की भी सूची बनाइए जिनसे केवल लड़कियां खेलती है। यदि दोनों सूचियों में कुछ अंतर है तो सोचिए और बताइए कि ऐसा क्यों है। सोचिए कि क्या इसका कुछ संबंध इस बात से है कि आगे चलकर वयस्क के रूप में बच्चों को क्या भूमिका निभानी होगी। अब देखिए खिलौनों की सूची देखिए आप। लड़कों के खिलौने कौन से हैं? मोटर है, कार है, बंदूक, वीडियो गेम, गेंद, हेलीकॉप्टर। लड़कियों के गुड़िया, छोटे छोटे बर्तन, गुड़ियों के ड्रेस। अब देखिए समाज में लड़के जब युवा अवस्था में पहुंचते हैं तो उन्हीं कामों को ज़्यादा पसंद करते हैं जिसे वे बचपन से या बचपन में खिलौनों के रूप में खेला करते थे, जैसे सेना में भर्ती होना, पुलिस या पुलिस का अफसर बनना, गाड़ी चलाना, इन कार्यों को वो पसंद करते हैं। इसके विपरीत लड़कियां उन खिलौनों को चुनती है जो कोमल होते हैं, जिन्हें घर के अंदर खेला जा सकता है। उनकी नारीवादी स्वभाव उन्हें लड़कों द्वारा पसंद किए गए खिलौनों के साथ खेलने की अनुमति नहीं देते हैं। अब अगला प्रश्न देखते हैं। अगर आपके घर में या आसपास घर के कामों में मदद करने वाली कोई महिला है तो उनसे बात कीजिए और उनके बारे में थोड़ा और जानने की कोशिश कीजिए कि उनके घर में और कौन-कौन है, वे क्या करते हैं, उनका घर कहाँ है, वे रोज़ कितने घंटे तक काम करती है, वे कितना कमा लेती है। इन सारे विवरणों को शामिल कर एक छोटी सी कहानी लिखिए। चलिए तो इसकी जो कहानी बनेगी वो इस प्रकार से बनेगी। हमारे पड़ोस में एक महिला घर के कामों में मदद करने के लिए आती है। उसका नाम कविता है। उसके पांच बच्चे हैं। उसका पति मजदूरी करता है। उसके पांच बच्चों में तीन लड़के और दो लड़कियां हैं। उसके पति का नाम रमेश है। कविता का घर दिल्ली के उपनगर गोकुलपुरी के नाले पर स्थित है, झोंपड़पट्टी में है। कविता प्रतिदिन सोलह घंटे काम करती है, जिनमें आठ घंटे अपने घर का काम करती है और आठ घंटे दूसरों के घरों पर काम करती है। आठ घंटे दूसरे घरों में काम करने पर उसे बाईस सौ रुपये मिलते हैं। उसका पति मजदूरी करके लगभग तीन हज़ार पाँच सौ रुपये तक कमा लेता है। तो ये वास्तविकता है कि इस प्रकार के जो लोग होते हैं उनको बहुत मेहनत करनी पड़ती है और बहुत मेहनत करने के बाद में उनकी इतनी ही कमाई हो पाती है कि उनका केवल गुजारा हो पाता है। तो हमने ये SST की जो civics की बुक है उसका चैप्टर नंबर फोर लड़के और लड़कियों में बड़ा होना, इसके पाठ्य पुस्तक के प्रश्न हमने किए हैं। हम फिर आपसे मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। इसके बाद का जो आगे वाला वीडियो आएगा नेक्स्ट पार्ट का, उसके साथ में फिर मिलना होगा। तब तक बहुत बहुत धन्यवाद।